जय हिंद जवानों, स्वागत है आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो हम सभी जानेंगे V R O grave centre Pune D E S means driver engine static document verification के लिए कास्ट सर्टिफिकेट सेंट्रल का होना चाहिए या स्टेट लेवल का, अटेस्टेशन फॉर्म पे राउंड या चौकोर मुहर होनी चाहिए, सभी डॉक्यूमेंट्स की कितनी कॉपीज़ होनी चाहिए और अटेस्ट किससे करवाना है, कास्ट या डोमिसाइल सर्टिफिकेट कितने ईयर पुराना चल जाएगा और नेम स्पेल मिसमैच है या स्पेस नहीं है आप सबके नेम में, लाइक आप सबका आधार कार्ड और जो आपका मार्कशीट में है, मार्कशीट में आपका स्पेल में स्पेस है बट आपके आधार कार्ड में स्पेल में स्पेस नहीं है, तो आपको क्या करके जाना होगा जिससे आपको डीवी में आउट ना किया जाए। तो आप सभी चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन अपडेट आप तक बहुत ही जल्द आसानी से पहुंच सके। ओके, तो डीवी के लिए मैंने आप सबको बताया है जो आप सबको नेक्स्ट प्रोसेस के लिए कॉल लेटर इशू किया गया है उनमें आप सबका जो डीवी होना है वो नॉर्मल डीवी होगा, मीन्स आप सबको ओनली ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स स्वैप करने होंगे आपके डीवी के लिए। तो आपको पीईटी और प्रैक्टिकल टेस्ट के लिए कॉल लेटर इशू किया गया है। PET means physical efficiency test में ओनली आपकी रनिंग होती है 1600 मीटर 10 मिनट में। तो ये आपका पहले ही दिन हो जाएगा, मीन्स सेकेंड डे, पहले दिन आपका डीवी होगा, नॉर्मल डीवी, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। नेक्स्ट डे आपका पीईटी हो जाता है और उसके अगले दिन से आपके बैच बना दिए जाएंगे प्रैक्टिकल टेस्ट के लिए। तो नियर बाई आपको 40 कैंडिडेट होंगे आपके एक बैच में। ये आपका 22 से 25 दिन लग जाएगा टोटल प्रोसेस में, ठीक है। तो मीन्स आपकी पूरी फरवरी लग जाएगी आपके टोटल प्रोसेस में। तो और आपका जो मीन्स शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, जैसे 903 कैंडिडेट हैं आपके पीटी और प्रैक्टिकल टेस्ट के लिए, टोटल आपकी वैकेंसीज हैं 610। तो इनमें आपको बाकी कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट भी करना है। तो इनमें आपके प्रैक्टिकल टेस्ट में कुछ शॉर्ट लिस्ट हो जाएंगे। उसके बाद जो फाइनल मेरिट लिस्ट जारी होगी, मीन्स प्रैक्टिकल टेस्ट हो जाएगा, उसके दो दिन बाद आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट जारी कर दी जाएगी वीआरओ के ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो उसमें कुछ कैंडिडेट को जो बचेंगे उनको रिटन टेस्ट के बेस पे क्या कर दिया जाएगा, शॉर्ट लिस्ट कर दिया जाएगा विकास कम नंबर होने की वजह से। तो आपका दूसरे या तीसरे दिन फाइनल मेरिट लिस्ट जारी कर दी जाएगी मार्च में। तो ये में भी 14 से 15 मार्च तक आप सबको मेडिकल टेस्ट के लिए मीन्स नेक्स्ट प्रोसेस के लिए बुलाया जाएगा। तो मेडिकल टेस्ट के पहले जो आपका डीवी होता है वो आपके सभी डॉक्यूमेंट्स उसमें लेकर के जाने होते हैं, मीन्स लाइक आपका अटेस्टेशन फॉर्म, नेफ्ट फॉर्म और एसेंशियल क्वालिफिकेशन भी आपकी मैंडेट हो जाती है। तो वो आप सभी देखेंगे। अटेस्टेशन फॉर्म और नेफ्ट मैंडेट फॉर्म कैसे फिलअप करना है आप हमारी प्रीवियस वीडियो में को जा कर के देख सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करेंगे, वीडियोस पे जाएंगे तो वहाँ मैंने अपनी अटेस्टेशन फॉर्म कैसे फिलअप किया था और नेफ्ट फॉर्म वो मैंने आपको बताया है, आप वहाँ से जा कर के आराम से फिलअप कर सकते हैं। तो attestation form page number one to six तक आपको प्रिंट आउट निकलवा निकलवा लेना होगा। मीन्स जो अटेस्टेशन फॉर्म होता है वो छः पेजेस में होता है।
तो निकलवाने के बाद इनको आपको फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद ये आपका वन सेट हो जाएगा। तो वन सेट और सिक्स सेट की और फ़ोटोकॉपी आपको कर, सिक्स सेट और फ़ोटोकॉपी करवा लेना होगा। मीन्स ये वन सेट हुआ, अब इनकी फ़ोटोकॉपी आपको छः करवानी होंगी, यानी छः सेट और बना लेने होंगे। तो जब छः सेट और हो जाएंगे तो उनमें आप सबका जो पेज नंबर फर्स्ट और पेज नंबर सिक्स होते हैं उनको आपको अटेस्ट करवाना होता है। कहाँ करवाना है और कैसे करवाना है वो मैंने वीडियो में बताया है, वो आप देख सकते हैं। आपको अटेस्टेशन फॉर्म में जो अटेस्ट करवाएंगे वो आप सबका राउंड मुहर होना चाहिए, इतना आपको ध्यान देना है। अब नीचे आता है नेफ्ट फार्म। ये आप सबका, आप सबको मीन्स प्रिंट आउट निकलवाना, निकलवाने के बाद जिस भी आप सबका बैंक में आपका अकाउंट होगा वहाँ पे आपको बेंच ब्रांच मैनेजर से आपको करना क्या है, अटेस्ट करवा लेना होगा फॉर्म, नेफ्ट फॉर्म फिलअप करने के बाद। उसके बाद इसकी थ्री फ़ोटो कॉपीज़ आप सबको निकलवा लेनी होगी। नेक्स्ट है एसेंशियल क्वालिफिकेशन में आपको दसवीं पास मीन्स मैट्रिकुलेशन मांगा गया है, इसके सर्टिफिकेट की सेवन फ़ोटो कॉपीज़ आपको करवा लेनी होगी। नेक्स्ट है आप सभी का एक्सपीरियंस का, तो एक्सपीरियंस में आपसे मांगा नहीं गया तो इसको आप छोड़ देंगे। टेक्निकल डिग्री में आपसे आईटीआई मांगा गया है तो आईटीआई या एनएसी जो भी होगा आपके पास उसकी सेवन फ़ोटो कॉपीज़ आप सबको मार्कशीट और सर्टिफिकेट की करवा लेनी होगी। नेक्स्ट है आप सभी का डोमिसाइल सर्टिफिकेट का, तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट स्टेट लेवल का होना चाहिए जहां आप निवास करते हैं, इसकी भी आपको सेवन फ़ोटो कॉपीज़ करानी होंगी। नेक्स्ट आ जाता है caste certificate, OBC, SC, ST और ईडब्ल्यूएस के लिए या ऑनलाइन ऑफलाइन कोई भी चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होती, इसकी भी आपको सेवन फ़ोटो कॉपीज़ करवा लेनी होगी। नेक्स्ट आता है आधार कार्ड और पैन कार्ड, तो इनकी भी सेवन सेवन फ़ोटो कॉपीज़ करवानी होंगी। अब बात आती है इनमें अटेस्ट किससे करवाना है, तो आधार कार्ड और पैन कार्ड इनको आपको सेल्फ अटेस्ट करना होगा। कास्ट सर्टिफिकेट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट और टेक्निकल डिग्री, देन आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, ये आप सबको करना क्या है, किसी गजेस्टेड ऑफिसर से क्या करना है, अटेस्ट करवा लेना होगा। गोल राउंड कोई भी मुहर हो सभी चल जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। अब इनमें अटेस्ट किससे करवाएं, किसी गजेस्टेड ऑफिसर लाइक आपके पास आसपास हॉस्पिटल हो या कोई सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र होगा, या आप लेखपाल से करा सकते हैं या वीडियो से करा सकते हैं, या कोई मान्यता प्राप्त विद्यालय है जो इंटरमीडिएट तक है उसके प्रिंसिपल से करा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम्स नहीं होती है। ओके, नेक्स्ट आ जाता है आप सभी का टेन पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ्स होनी चाहिए। तो ये जो टेन पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ्स होंगी ये आपने फॉर्म फिलअप करते समय जो लगाई हैं उनको ही लेकर के आना है। यदि नहीं है तो आपको नियर बाय जो मंथ में आपने क्लिक करवाई है, मीन्स एक या दो दिन में हाल ही में खिंचवा करके उनको लेकर के आना है, कोई प्रॉब्लम्स फ़ोटोग्राफ्स के ज़रिए आपको नहीं होती। अब ये जो आप सबके सारे मीन्स डॉक्यूमेंट्स होते हैं ये सबमिट कब होते हैं, ऐसा आपका कमेंट्स भी रहेगा। तो ये आपकी जब ज्वाइनिंग होती है जॉइनिंग के टेन और फिफ्टीन डेज़ बाद आपके सारे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट होते हैं, कोई प्रॉब्लम्स नहीं होती है। तो ये आपका जो पूरा डीवी होता है या मेडिकल के पहले हो जाता है। तो आपके डॉक्यूमेंट्स सबमिट नहीं होते, ओनली चेकअप होता है क्या प्रॉब्लम है या ओके है या नहीं है। यदि ओके नहीं है तो आप सबको जो मेडिकल के बाद एक फॉर्म दिया जाता है उसमें लिखा होता है आपके मीन्स आपका डीवी में क्या-क्या गड़बड़ी है, क्या आपके पास मार्कशीट सही नहीं है, या आपने जो अटेस्टेशन फार्म है उसमें अटेस्ट नहीं करवाया है, या जो भी आपकी कमियां होंगी उसमें लिखा होगा। आपको बताया जाएगा जब आप सभी ज्वाइनिंग के लिए लेकर आएंगे तो ये सही करवा के आएंगे और इसमें आपको टाइम भी दिया, दिया जाता है, कोई प्रॉब्लम्स नहीं होती है। ओके, दूसरा आ जाता है आप सभी का यदि नाम मिसमैच है तो क्या करें। जैसे आप सभी का आ जाता है हाई स्कूल का, हाई स्कूल में दूसरा नाम है या हाई स्कूल में नाम है तो नाम में आप सभी का स्पेस है, बट आधार कार्ड में नाम में स्पेस नहीं है तो क्या करें। तो इसके लिए आपको एफिडेविट आपके तहसील से बनवा लेना होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसके लिए। ओके, और एक और ये कमेंट्स रहेगा आपका NPS फॉर्म कैसे फिलअप करें न्यू पेंशन सिस्टम का, तो आपको ओनली प्रिंट आउट निकलवा लेना होगा। ये वन टू सिक्स पेज में होता है NPS का पूरा फॉर्म। तो ये आपको केवल एक सेट प्रिंट आउट निकलवा लेना होगा, इसको फिलअप नहीं करना है, आपको जैसे है वैसे ही लेकर के आना है। जब आपकी ज्वाइनिंग होगी टेन टू फिफ्टीन डेज़ बाद लेटर वहीं पे फिलअप करा लिया जाता है और सबमिट करा दिया जाता है। तो ऐसा होता है पूरा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। अब भी कोई आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स के ज़रिए कमेंट कर सकते हैं। ओके, तो I hope आप सबके सारे डाउट्स आउट हो गए होंगे। जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।